नमस्ते सस्रेयकाल जी कैसे हैं आप सब लोग? आशा है? आप सब लोग अपने घर पे होंगे और सुरक्षित होंगे इस वीडियो का बनाने का मकसद मेरा सिर्फ एक है आप सभी लोग तो अपने घर पे सुरक्षित हैं और अच्छे से रह रहे हैं लेकिन अमारे देश के बहुत सारे ऐसे लोग जो अपने घरों तक जाने का परियास कर रहे हैं और जिनको आश्वासन मिला था अमारे सरकार के थरू अमारे गवर्मेंट के थरू वो अब भी तक पूरा होते हुए हमें नहीं दिख रहा तो ये वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ मेरा एक ही है कि जैसे आप लोगोंने यूनिटी दिखाई है यूट्यूब वर्सिस टिक टॉफ के खिलाफ आप सब लोग इकटे हुए हैं वैसे ही मेरी आप से हाथ जोड के बिनती है कि प्लीज इस चीज़ को भी उठाईए इस चीज़ के भी सपोर्ट में आईए और चाहे आप यूट्यूबर हो चाहे आप टिक टॉक वीडियो बनाते हो चाहे आप ब्लॉगर हो या आप मीम्स बनाते हो या आप इंस्टागराम पे आपका कोई पेज है किसी भी सोशल मीडिया पे या कहीं पे भी प्रिंट सोशल कहीं पे भी अगर आपका कुछ भी ऐसा है माध्यम कि जिसके तुरूँ आप आवास उठा पाएं और हमारे सरकार को ये चीज़ बता पाएं कि हम लोग सब साथ हैं अपने उन प्रवासी भारती मजदूरों के साथ कि आप लोग बता पाएं कि हम सब अपने प्रवासी भाई बेहन मजदूरों के साथ हैं तो प्लीज प्लीज मेरी आप सब लोग उसे हाँ जोड़ के बिनती है कि प्लीज उठीए जागरोप बनिये और इसके खिलाफ लिखिए और इसके खिलाफ जितना हो सके सोशल मीडिया में फैला दीजिए ताकि हमारी सरकार जो अभी तक पूरी अच्छी तरह से नहीं जागी वो जाग जाए मैं यहाँ पे सरकार की बात कर रहा हूँ चाहे वो केंद्र सरकार हो चाहे वो राज्जियों की सरकार हो जब ही भी हमें कुछ भी बात सुनने को मिलती है तो यही मिलती है कि केंद्र ने ये आदेश दे दिया है राज्जे सरकार का काम है राज्जे सरकार हम से यह चीज़ बोलती है कि हम लोग अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं लेकिन हमें केंद्र से पैसा नहीं मिल रहा या केंद्र से हमें पूरे सुझाव या XYZ पूरे सुझाव हमें केंद्र से नहीं मिल रहे हैं केंद्र से हमें वो सपोर्ट नहीं मिल रहा जो सपोर्ट हमें चाहिए ये टाइम पे हम लोगों को कोई भी राजनीती नहीं चाहिए राजनीती पिछले 70-70 सालों से होती आ रही है हम लोग चुप चाप से सुनते है ये टाइम ऐसा है कि हमें राजनीती नहीं चाहिए हमें सिर्फ और सिर्फ result चाहिए हमें नहीं सुनना है कि केंदर इसकी वज़े केंदर की वज़े से केंदर सरकार की वज़े से ये चीज़े नहीं हो पारी या राज्य सरकार की वज़े से ये चीज़े नहीं हो पारी हमें सिर्फ एक बात का आंसर कर दे अपने घर कोई जगर जा रहा है तो वो सड़कों पे पैदल ना चल रहा हो कोई ऐसा डेट बता दे कि जिस दिन हमें ये चीज दिखना बंध हो जाएगा हम सिर्फ उन से ये ही गुजारश करते हैं और कुछ नी चाहिए हमें हमें सिर्फ एक चीज बता दो कौन सा ऐसा दिन है जिस दिन के बाद हमें सड़कों पर हमारे मजदूर भाई भेन चलते हुए अपने घर की तरफ ना दिखे अगर वो लोग जा रहे हूं अपने घर तो या तो बस या ट्रेन या टेक्सी हवाई जाज सरकारी गाड़ियां जा यूज ना कर रहा तो भेजो फिर उनको सरकारी गाड़ी को दिकत क्या भेजने के लिए गाड़ियां कम पढ़ रहे हैं क्या बसलãy कम प्राब्लम कहां पे भीजने के लिए क्यों नहीं भीज रहे हैं खुद तुम लोग एसी में बैठे हो और यहां पे इतनी गर्मी होने के कारण उसके बाद भी लोग नंगे पाउं चल चल कर जा रहे हैं अपने घर कहीं तक तो पहुंचेंगे कहीं तो पहुंचेंगे यह ची प्रेगनेट लीडीज हैं कुछ तो शरम कर लो यार सरकारे जाग जाओ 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 प्लीज प्लीज जाग जाओ साथ ही साथ मैं अपने उन भाई बैनों को भी बोलना चाहता हूं जिन लोगों ने कुछ भाली में पिछले कुछ तिनों में सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म को बहुत सपोर्ट किया है खासतोर से यूट्यूब को जब ये टिक टॉक और यूट्यूब वाला सीन चला था तो अभी भी मैं उन सब भाई भेनों को बोलना चाहता हूं कि अभी टाइम है सब को दुबारा से एक जगा पे आने का एक साथ आने का चाहे कोई भी तुम प् टॉक, इंस्टाग्राम, स्नाप चैट, फेसबुक, कोई भी लेकिन प्लीज अपनी अवाज उठाओ इस चीज के लिए ताकि जो लोग अपने घरों के लिए निकले हैं वो लोग अटलीस सेफली अपने घर पहुंच आएं और हमें ऐसे वीडियो ना दिखें जिस पे की हमें शरम आती है कि क्या किस देश में रहे हैं हम लोग जहां पे वोट मांगने के लिए नेता लोग हेलिकॉप्टर तक का यूज करते हैं गाडियों तक का यूज करते हैं बड़ी बड़ी और जिनसे वो लोग वोट मांगने के लिए आते हैं जब उनकी बारी आती है त तो साधन उपलब नहीं है, हेलिकॉप्टर तो छोड़ो यार, बसेस तक उपलब नहीं है, बसेस तक नहीं भेज पा रहे हो, प्लीज मैं हाँ जोड़के आप सब लोगों से विनिती करता हूँ, सबी सरकारों से, प्लीज कुछ करो, और हमें एक ऐसी तारीक बताओ, जिसके बाद हमें ये सब देखने को ना मिले, प्लीज बहुत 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 दुख लगता है, प्लीज कुछ करो, और साथ ही साथ मैं अपने मीडिया और इंफ्लुएंसर लोग और सिलिब्रिटीज लोग, उनसे भी ये दर्ख्वास करूँगा, हाँ जोड़के विनिती करूँगा, कि जैसे आप हर चीजों पे अपनी राय देते हैं, मुद्दों पे, प्लीज इस पे भी अपनी राय दीजिए, आईए, खड़े हुए, उन लोगों के लिए, जिन लोगों की बज़े से आपकी रोजी रोटी चल रही है, क्योंकि अगर वो नहीं होते, तो ना बिल्डिंग आते हैं, अपने घर बार छोड़ कर, प्लीज, प्लीज, बहुत बहुत धन्यवाद, और लास्ट में एक चीज़ कहना चाहूंगा, कि प्लीज, सेम मेसेज अपने दोस्तों के साथ शेर कीजिए, वीडियो के बात नहीं करना, अपना मेसेज, सेम मेसेज, कि बोलो भी कुछ करें, बोलो भी कुछ लिखें, बोलें, तकि हमारी सोई हुए सरकारें फिर से जाग जाएं, अपने दोस्तों से ये चीज़ बात कहिए, अपने करीबियों से बात कीजिए, अपने दूर दराज दोस्तों से बात कीजिए, सबी से बात कीजिए, अब ये टाइम है एक उन लोगों को कैसे हम लोग अच्छी सुविदा देकर उनको घर तक पहुंचा सकें बस बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का